नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Thukrela Brain Excellence lab की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं। Mid brain activation का डेमो कैसे दिया जाता है, क्या क्या प्रिपरेशन उसके लिए होना चाहिए, बच्चे किस लेवल पे तैयार होने चाहिए ताकि आपका डेमो इम्प्रेसिव लगे, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो की गई है तैयार। देखिए, mid brain activation जब भी हम प्रेजेंट करते हैं पब्लिक के सामने तो एक स्टैंडर्ड, एक बेंचमार्क ज़रूर हमें सेट करना पड़ता है, because audience आपसे वाव फैक्टर एक्सपेक्ट करती है कि आप कुछ ऐसा दिखाएं जो उन्होंने देखा ना हो। बहुत सारे Mid Brain Activation की वीडियोस ऑडियंस में से कुछ लोगों ने देखी होंगी, पर स्टिल आपको कुछ ऐसा दिखाना होगा जिससे वो सरप्राइज हो सके, अमेज हो सके। ज़्यादातर होता क्या है, Mid Brain Activation में जो न्यू बिगनर लोग हैं वो डेमो दिखाते हैं कि बच्चे कलर्स कर पा रहे हैं, वो डेमो दिखाते हैं बच्चे रीड कर पा रहे हैं, बट कुछ ऐसा जिसमें बच्चा टच ना कर पा रहा हो या कुछ ऐसा जो, आ, खुली आंखों से भी मुश्किल हो और बंद आंखों से तो नामुमकिन लगे, वो भी बच्चा कर दे तो Mid Brain Activation का जो डेमो है वो कमाल हो जाता है। तो यही इसी तरह का डेमो हमने कुछ साल पहले किसी स्कूल में दिखाया, तो I just got that video, वो वीडियो मुझे मिली है तो मैं इस वीडियो के साथ उसको लिंक कर रहा हूँ। आप प्लीज़ देखिए, समझिए। अगर आप Mid Brain Activation business में हैं तो इसको कैसे और बड़ा कर सकते हैं वो सीखना चाहते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके सीख सकते हैं, हमारा वीडियो कोर्स ले सकते हैं। अगर आप Mid Brain Activation सीखना चाहते हैं एक्सपर्ट्स के द्वारा तो हमारा Mid Brain Activation one to one program भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रेनर बनना चाहें ट्रेनर बन सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक please enjoy the video part, second part, जिसमें आप देखेंगे कि बच्चे किस तरह से Mid Brain में कमाल करते हैं। Thank you so much, have a great day.
Hello everyone. Very good. Now I'm going to demonstrate you a new skill जो आप सभी आगे जाके सीखने वाले हैं। सो, इस स्किल में आप लोग मुझे पहले ये बताइए कि आप में से कितने बच्चे ये मानते हैं कि अगर मैं आपकी आंखें बंद कर दूं, आंखों पे कपड़ा रख दूं या आंखें बंद कर दूं तो भी आप चीजों को देख पाएंगे या पढ़ पाएंगे। रेज your hands. कितने मानते हैं कि भाई मैं आंख बंद करने के बाद भी देख सकता हूं? Now focus. I am going to call Suraj, my student. Suraj आगे आए। सूरज हमारा स्टूडेंट, हमारा एक स्कूल है पंचशील बालक इंटर कॉलेज, उसमें पढ़ता है and is a very brilliant student, eighth class में है। सूरज आपके सामने एक ऐसी स्किल डेमोन्स्ट्रेट करेगा कि अगर जो मैं आज सिखाने वाला हूं वो सभी आपने ध्यान से किया तो आप भी ये कर सकते हैं। ओके, तो सभी ध्यान दें। वेरी गुड, सभी ध्यान देंगे सूरज क्या करने वाला है। सबसे पहले मैं अपने एग्जीक्यूटिव को बुलाना चाहूंगा। मैम आए। मेरे पास मेरा रुमाल है blind fold and एक blind फोल्ड है, एक पट्टी है। सो, हम एक काम करेंगे, मैं एक और वॉलंटियर को बुलाना चाहूंगा। प्लीज सर आप आए।
और ये वेरीफाई करेंगे इसमें कोई कैमरा या माइक तो नहीं लगा हुआ। प्लीज, और चेक कीजिए कि आंखों पे रखने के बाद क्या इसमें से दिखता तो नहीं है। अच्छा, ओके। अब मैम सूरज की आंखों पे ये दोनों चीजें बांधेंगी एंड देखिए सूरज बिल्कुल नहीं देख पाएगा और फिर भी सूरज क्या क्या करता है देखते हैं। क्यूब, क्यूब या क्यूब हो, बंद, ठीक है सूरज, ओके। अब सूरज की आंखों पे रुमाल रखा है, उसके ऊपर हमने blind फोल्ड बांध दिया, वो भी ब्लैक कलर का, तो कोई भी लाइट सूरज की आंखों से उसके ब्रेन में नहीं जाएगी। तो अभी मेरे पास एक क्यूब है, आप, आप में से कितने जानते हैं इसको? किसी ने देखा है cube? Very good, okay okay. अब देखिए सूरज, हम इस क्यूब को शफल करेंगे पूरी तरह से एंड हमारे सर जो साथ आए हैं वो भी इसे शफल करेंगे अब दोबारा। ये सारे कलर्स ध्यान से देखिए, सारे कलर्स अलग अलग हैं। Very good. अब देखिए सूरज ने बिल्कुल नहीं पता कि कौन सा कलर कहां पे है, लेकिन वो अपनी concentration power का, किसका concentration power का यूज करेगा। देखिए कैसे ऐसे टाइम पे आप, आप सभी भी सिर्फ अगर एक चीज पे ध्यान लगाओगे, आप क्या करते हो, पढ़ते पढ़ते आपके दिमाग में आता है, स्कूल में है तो दोस्त क्या कर रहा है, मैम ने उस बच्चे को क्यों डांटा है, ठीक है, घर पे मम्मी ने खाना क्या बनाया होगा, या फिर दोस्त आज शाम को कहाँ घूमने जाएंगे, क्या खेलना है, ये सब कुछ चलता है दिमाग में। या फिर कई बार कोई टीचर अच्छी नहीं लगती तो उस टीचर के बारे में बात करने लग जाएंगे, है ना, राइट। तो अभी सूरज क्या कर रहा है, वो अपना पूरा ध्यान सिर्फ इस क्यूब पे लगा रहा है। मैं यहाँ पे बोल रहा हूं, सूरज को बिल्कुल कोई भी परेशानी नहीं है, उसका पूरा ध्यान कहाँ पे है, क्यूब पे है। और सूरज अब इस क्यूब को फ्यू सेकंड्स के अंदर पूरी तरह से कंप्लीटली सोल्व कर देगा। और ये कोई मैजिक नहीं है, ये आप ध्यान दीजिए, it's a science. और साइंटिफिकली अगर आप सभी जो मैं आज सिखाऊंगा वो करेंगे तो आप भी ये सब कर सकते हैं। लेकिन जो भी आज बताया जाएगा वो डेली पंद्रह मिनट प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ओके, वेरी गुड।
Now it's solved. तो सूरज के लिए जोरदार तालियां हो जाएं। देखिए कंप्लीटली सोल्ड है। Very good, great. KV Ajmer, are you there?
Yes, sir.
Are you excited? देखो बच्चे ने क्या किया, सॉल्व। ओके, हम एक और नेक्स्ट लेवल चेक करते हैं कि सूरज की concentration power और कितनी अच्छी हो सकती है। तो इसके लिए सूरज ने जो चीज कभी नहीं देखी अपनी लाइफ में, वो हम सूरज को दिखाएंगे। Okay everyone, are you excited? Raise your hand जो जो एक्साइटेड है, रेज your hands. कौन कौन एक्साइटेड है सीखने के लिए? Very good. ओके, सो अभी सर अपने मोबाइल फोन से सूरज को कोई इमेज निकाल के देंगे रैंडमली, और सूरज बताएगा वो इमेज क्या है। Would you please? Okay, हमारे पास जो मोबाइल है उसके स्क्रीन सेवर पे कोई इमेज है और साथ साथ एक टाइम है इस पे। ये देखिए टाइम दिख रहा है सबको, विजिबल है? ओके, आप देखिए सूरज ये बताएगा कि क्या टाइम हुआ है।
नौ बज के पंद्रह मिनट।
9:15, ये देखिए 9:15 कंप्लीटली, नौ बज के पंद्रह मिनट। ओके, थोड़ा और इस पे जाते हैं। क्या कोई इमेज आपके फोन में है? तो इमेज निकाल दीजिए। आप देखिए सूरज ने लाइफ में कभी भी जो चीज नहीं देखी, उनके फोन में क्या है सूरज को नहीं पता, लेकिन सूरज सिर्फ अपनी concentration power से ये पता लगा सकता है कि उस फोन में जो इमेज है वो क्या है, उसने क्या पहना हुआ है या फिर जो भी चीज है। देखते हैं वो क्या है। कोई भी रैंडम इमेज किसी भी तरह की। एक सेकेंड। ओके, हमारे पास एक बहुत ब्यूटीफुल पिक्चर है, देखिए ध्यान से देखिए, एक बहुत ब्यूटीफुल पिक्चर है। वेरी गुड। अब ये पिक्चर सूरज बताएगा किसकी है।
रावण।
लाउडली बोलिए।
रावण की है और उसने ऐसे कर रखा है, हाथ में चाकू ले रखा है और ऐसे हाथ दोनों कर रखे हैं।
रावण की पिक्चर है, उसने हाथ में चाकू ले रखा है, दोनों हाथ ऐसे कर रखे हैं। बिना देखे सूरज ने इतनी ब्यूटीफुल पिक्चर पहचान ली। चलो सूरज की इस परफॉर्मेंस से अगर आप खुश हैं तो जोरदार तालियां बजाएं सूरज के लिए।
Thank you Suraj. Okay, अब मैं सूरज को भेज देता हूं, जाओ।